नमस्कार, मैं Saroj Kumari, सह आचार्य राजनीति विज्ञान, राजकीय महाविद्यालय नोहर। आज हम BA Part First के पेपर फर्स्ट के अंतर्गत टॉपिक होब्स के समझौता सिद्धांत की आलोचना एवं महत्व पढ़ेंगे। होब्स के समझौता सिद्धांत की आलोचना एवं महत्व। पहले के वीडियो में हमने होब्स के समझौता सिद्धांत को पढ़ा, अब उसका आलोचनात्मक विश्लेषण करेंगे। जनता, राजतंत्रवादी और चर्च के समर्थक सभी ने भिन्न-भिन्न कारणों से इस समझौते की आलोचना की। एक विचारक हैं क्लेरेंडन ने कहा है, मैंने कभी कोई ऐसी पुस्तक नहीं पढ़ी जिसमें इतना राजद्रोह, विश्वासघात और धर्मद्रोह भरा हो। यानी होब्स का जो समझौता सिद्धांत है और जो मानव स्वभाव की उसमें व्याख्या है, या कहें तो प्राकृतिक अवस्था का जो विश्लेषण है और उसके जो निरंकुश राजतंत्र का समर्थन संबंधी उसके विचार हैं, यह संपूर्ण जो समझौता सिद्धांत है, विशेष तौर पे होब्स के विचार, उसकी कटु आलोचना भी की जाती है। और जो होब्स की पुस्तक है लेवियाथन, उसके संबंध में क्लेरेंडन कहते हैं कि मैंने कोई पुस्तक, ऐसी पुस्तक नहीं पढ़ी जिसमें इतना राजद्रोह, विश्वासघात और धर्मद्रोह भरा हो। तो आलोचना कर रहे हैं, पढ़ रहे हैं हम होब्स की। पहली आलोचना आता है मानव स्वभाव का विश्लेषण एकाकी। उसका जो मानव स्वभाव का विश्लेषण है वह एकांकी है, पूर्ण नहीं है, ऐसा आलोचक कहते हैं। मानव स्वभाव स्वार्थी, झगड़ालू और अहंकारी रूप में उसने बताया है, जो एक पक्षीय है। यानी मानव स्वभाव को केवल स्वार्थी, झगड़ालू और अहंकारी बताया है, जो एक पक्षीय है। मानव स्वार्थी प्राणी होने के साथ साथ सामाजिक प्राणी भी है और उसमें दया, सहानुभूति तथा प्रेम के तत्व भी पाए जाते हैं। यानी मानव एक अकेला स्वार्थी और झगड़ालू नहीं, बल्कि सामाजिक प्राणी भी है और उसमें दया, सहानुभूति और प्रेम के तत्व भी पाए जाते हैं। वह समाज में स्वार्थवश नहीं रहता, वरन स्वभाववश रहता है। मनुष्य एक सामाजिक प्राणी है और उसके स्वभाव में समाज में रहने की प्रवृत्ति है। वह अन्य लोगों के साथ रहना चाहता है, इसलिए समाज में रहता है, अकेला स्वार्थवश नहीं रहता। जब जब प्राकृतिक आपदाएं आती हैं, जैसे अग्नि, बाढ़, अकाल, भूकंप में जिस प्रकार मिलकर लोग काम करते हैं, उसमें उनके सद्गुण स्पष्ट होते हैं, उसमें उनकी सामाजिक प्रवृत्ति जो है स्पष्ट होती है। यानी मानव केवल स्वार्थी प्राणी नहीं बल्कि सामाजिक प्राणी भी होता है। यह इसकी पहली आलोचना की गई है। दूसरी आलोचना आती है प्राकृतिक अवस्था का वर्णन अवास्तविक। उसका प्राकृतिक अवस्था का वर्णन न तो ऐतिहासिक है और न ही वास्तविक। ऐतिहासिक खोजों से पता चलता है कि मानव जीवन की इकाई नहीं रहा, मानव जीवन की इकाई नहीं रहा, वरन कुटुंब या कबीले मानव जीवन की इकाई रहे हैं। मानव जीवन की सबसे छोटी इकाई जो है कुटुंब या कबीले रहे हैं। अकेला मानव कभी भी सामाजिक जीवन की इकाई नहीं रहा। प्रत्येक मनुष्य के प्रत्येक दूसरे मनुष्य के साथ युद्ध की कल्पना भी नितांत अवास्तविक है। प्रत्येक मनुष्य प्रत्येक दूसरे मनुष्य के साथ प्रत्येक समय युद्ध की अवस्था में रहता है, यह बिल्कुल ही अवास्तविक है। तो प्राकृतिक अवस्था का वर्णन भी अवास्तविक है, आलोचक इस प्रकार से कहते हैं। तीसरी आलोचना उसकी आती है अतार्किक। उसका सामाजिक समझौता का सिद्धांत तार्किक भी नहीं है, अतार्किक है। इस प्रकार के असामाजिक व्यक्तियों में समझौते व सामाजिक भावना का एकाएक उदय कैसे हो गया? असामाजिक व्यक्तियों द्वारा राज्य का उदय असामान्य प्रतीत होता है। यानी मानव इतना असामाजिक है, हरदम संघर्ष की अवस्था में रहता है, झगड़ता ही रहता है, मारने को तैयार रहता है, तो ऐसे व्यक्ति अचानक जो है किस प्रकार से सामाजिक हो गए और उन्होंने समझौते का निर्णय लिया और फिर समझौता कर भी लिया और राज्य और समाज का निर्माण कर भी लिया। तो ये भी बिल्कुल अतार्किक लगता है। इतने असामाजिक व्यक्ति यकायक रातों रात कैसे सामाजिक हो सकते हैं? या तो वो असामाजिक हैं ही नहीं, और इतने असामाजिक हैं तो अचानक सामाजिक भी वो नहीं हो सकते और इस प्रकार का जो है तार्किक समझौता वो नहीं कर सकते। तो इसलिए भी जो होब्स का सिद्धांत है अतार्किक है, आलोचक ऐसा कहते हैं। आगे आता है, भय के आधार पर राज्य की स्थापना संभव नहीं। केवल भय के आधार पर राज्य की स्थापना संभव नहीं है। राज्य या समाज भय या स्वार्थ पर नहीं, वरन अनुमति, सद्भावना, सहयोग और सामाजिक हित भावना पर आधारित है। और जैसा अरस्तु ने कहा है, उनका अस्तित्व, राज्य और सरकार का अस्तित्व जो है अच्छे नैतिक जीवन के लिए है। यानी राज्य और समाज केवल भय पर और स्वार्थ पर आधारित नहीं है, उसका आधार अनुमति, जनता की अनुमति, सद्भावना, जनता की आपस की भावना, सहयोग और सामाजिक हित पर आधारित होते हैं। केवल स्वार्थ पर राज्य टिका नहीं रह सकता। और एक प्रमुख विचारक, राजनीतिक वैज्ञानिक वैज्ञानिक जो हैं अरस्तु ने कहा है कि मानव एक सामाजिक प्राणी है और जो राज्य में रहता है और राज्य का अस्तित्व जो है अच्छे नैतिक जीवन के लिए है। राज्य का अस्तित्व जो है अच्छे नैतिक जीवन के लिए है। आगे आलोचना आती है, स्वेच्छाचारी एवं निरंकुश शासन की स्थापना करता है होब्स। होब्स ऐसे स्वेच्छाचारी और निरंकुश शासन की स्थापना करता है, जनता जिस, जिसको संपूर्ण अधिकार दे देती है और स्वयं के पास कोई अधिकार नहीं रखती। इस प्रकार से निरंकुश और स्वेच्छाचारी राजतंत्र की स्थापना जो है होब्स कर देता है, जो जनता के हित में नहीं हो सकता। आगे की आलोचना आता है, राज्य तथा सरकार में अंतर नहीं। राज्य और सरकार में अंतर होता है, लेकिन होब्स ने सरकार का कहीं जिक्र नहीं किया है। राज्य और सरकार को एक ही लगभग माना है और लोगों ने समझौता करके राज्य का गठन किया, राज्य का निर्माण किया, ऐसा वो मानता है। तो राज्य और सरकार में अंतर करना उसने उचित ही नहीं समझा। इस आधार पर भी इसकी आलोचना की जाती है। तो ये हैं आलोचनाएं होब्स के विचारों की। इतनी आलोचना होने के पश्चात भी होब्स एक महत्वपूर्ण राजनीतिक विचारक माना जाता है, महत्वपूर्ण अनुबंधवादी विचारक माना जाता है। उसके समझौतावादी सिद्धांत के सिद्धांत की या समझौतावादी विचारों की इम्पोर्टेंस को भी हम नकार नहीं सकते, महत्व को नकार नहीं सकते। जिसमें पहला आता है, उसने राजनीति के विचार क्षेत्र में तर्क एवं बुद्धि का समावेश किया।
इस प्रकार मिथ्या धारणाओं और अंधविश्वासों का अंत किया। उसने सैद्धांतिक आधार जो कल्पनाओं में राजनीति विज्ञान रहा करता था, मिथ्या धारणाओं और अंधविश्वासों में भरोसा किया करता था, उसको तोड़ा है और तर्क और बुद्धि पर आधारित राज्य की कल्पना उसने की है। कानून और राज्य तर्क और बुद्धि पर आधारित होते हैं, ऐसी नींव उसने डालने का प्रयास किया है। ये पहला महत्व उसका है। दूसरा आता है उसने विधि विधि और संप्रभुता की आधारशिला रखने का कार्य किया है। विधि और कानून और संप्रभुता, कानून और धर्म कभी इतना मिला जुला था कि इनको अंतर करना संभव नहीं था और संप्रभुता की अवधारणा भी स्पष्ट नहीं थी, लेकिन कानून, विधि और संप्रभुता की अवधारणा की नींव डालने का काम एक तरह से होब्स ने किया है। और तीसरा इसका महत्व हम कह सकते हैं कि होब्स ने इस विचार को मान्यता दी है कि राज्य लोगों की आवश्यकताओं को पूर्ण करने के लिए होता है और शासन अपनी शक्ति जनता से ही प्राप्त करता है। राज्य जो है लोगों की आवश्यकताओं को पूर्ण करने के लिए होता है और राज्य अपनी शक्ति जनता से ही प्राप्त करता है। राज्य स्वयं साध्य नहीं है, अपितु व्यक्ति राज्य का साध्य है, यानी व्यक्ति के लिए राज्य है, व्यक्ति की आवश्यकताओं, व्यक्ति के जीवन के लिए राज्य है, राज्य के लिए व्यक्ति नहीं है। राज्य व्यक्ति के जीवन में सुधार के लिए आया है और उसका एक समय विशेष पर निर्माण किया गया है, ऐसा होब्स और अनुबंधवादी मानते हैं। तो एक तरह से इतना नकारात्मक मानव स्वभाव और प्राकृतिक अवस्था का चित्रण करने के पश्चात भी होब्स जो है ये अवश्य मानता है कि राज्य के लिए ही व्यक्ति का सॉरी व्यक्ति के लिए ही राज्य का गठन किया गया है और व्यक्ति के आवश्यकताओं को पूरा करना ही उसका उद्देश्य एक तरह से है। तो व्यक्ति साध्य है, राज्य साधन है। तो इस प्रकार से आगे के लिए जो है जनता के शासन की नींव भी हमें होब्स के विचारों में देखने को मिलती है। धन्यवाद।